हाई फ्रेंड्स मेरे बहुत से सब्सक्राइबर मेरे से पूछते हैं कि 250 ग्राम्स और 500 ग्राम्स अगर जोती ब्रांड या कैड ब्रांड की स्लेट पैंसिल लें तो उसमें कितनी आएगी आज मैं आपको जो है ये वीडियो ही उसी के ऊपर मैंने बनाया है सबसे पहले मैं आ आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए जिससे वीडियो और लाइक करिए जिस और आई बटन पर जाकर क्लिक करके मेरे अन्य वीडियो भी आप देख सकते हैं आप सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे नए वीडियो को देख सकेंगे ततर बेल आइकन दबाना ना आप मेरे वीडियो को प्लीज सब्सक्राइब करें जिससे मेरे नए वीडियो देख सकें तता बेल आइकन दबाना ना भूलें जिससे जोए नए वीडियो डालूं तो आपके पास नोटिफिकेशन आ सकें और यह देखिए यह 2,491 हो गई 491 ग्राम्स यह 500 ग्राम्स मतब जो केजी इसको हम कह सकते हैं इस यह लगभग जो है हमारी 70 से लेके 85 तक अगर हम इस स्टिक काउंट करें तो 70 से लेके 85 इस स्टिक्स तक इसमें होती है अब देखिए मैं आपको कैड़ ब्रांड की दिखा रही हूं कैड़ ब्रांड की स्लेट पैंसिल के थोड़ी सी थिक होत है और कैड़ ब्रांड की थिक होती है तो कैड़ ब्रांड में थोड़ी सी स्टिक्स कम होंगी लेकिन क्वांटिटी तो उतनी होंगी तो इसमें जो है लगभग 45 से लेके 55 तक हाफ केजी ने चड़ जाती है अगर हमें sticks count करें तो और थोड़ी सी देखिए आप ये भी देखिए कि मेरी जो slate pencils एकदम white हैं ये red नहीं है white slate pencils हैं ये देखिए ये 250 grams में इतनी आई है अब मैं आपको दिखाते हूँ कि 500 grams में कितनी आएंगी ये देखिए ये हो गया 395 ये देखिए ये थोड़ी थिक हैं जोती ब्राइन की अपक्षा 476 हो गया और ये पूरा जो है 500 grams या हाफ केजी है हाफ केजी में कैड ब्राइन की हमारी slate pencils इतनी आएंगी ये 45 से लेके 55 तक इस्टिक्स तक होंगी ये जोती ब्राइन में जो है आपकी 70 से 85 तक इस्टिक्स ये मैं एक्जक्ट अब ये देखिए ये हमारी red slate pencils हैं इनको पिंक भी कह सकते हैं ये बहुत सारे लोगों को पसंदे और ये थोड़ी thick slate pencils हैं जो जिनको हम बार भी कह सकते हैं थोड़ी मोटी हैं ये और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करिए सब्सक्राइब करिए बेल आइकन को दबाना ना भू लेंगो के बाइब बाइब